पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। हम लोग आज चालीसा काल मनन चिंतन में एफेसियों के नाम संत पौलुस का पत्र अध्याय छः वाक्य दस और ग्यारह पर मनन चिंतन करेंगे। वहाँ पर लिखा है, आप लोग प्रभु से और उसके अपार सामर्थ्य से बल ग्रहण करें। आप ईश्वर के अस्त्र शस्त्र धारण करें, जिसे आप शैतान की धूर्तता का सामना करने में समर्थ हो। शैतान की धूर्तता का सामना करने के लिए ईश्वर के अस्त्र शस्त्र धारण करने के विषय में यहाँ पर लिखा हुआ है। ये अस्त्र शस्त्र ईश्वर का सामर्थ्य बल है। हमें वो अस्त्र शस्त्र धारण करते हुए शैतान का सामना करना है। अनेकों लोग बताते हैं हमारे अंदर शैतान है, हमारे परिवार में शैतान है, आदि आदि। हो सकता है पवित्र बाइबल में कम से कम बावन बार शैतान शब्द का इस्तेमाल किया हुआ है और शैतान का अनेकों नाम से भी उसके विषय में लिखा हुआ है। शैतान का स्वभाव के अनुसार उनका नाम डाला है। हम लोग शैतान के विषय में उत्पत्ति ग्रंथ से ही देखते हैं। यदि उत्पत्ति ग्रंथ उसके अध्याय तीन वाक्य एक से अगर हम लोग पढ़ेंगे, वहाँ पर लिखा हुआ है, ईश्वर ने जंगली जीव जंतुओं को बनाया, उनमें सांप सबसे धूर्त था। यहाँ सांप शैतान की ओर इशारा करता है, ये सबसे धूर्त था करके। अभी हम लोगों ने इफिसियों का पत्र में भी यही पढ़ा है, शैतान की धूर्तता का सामना करने के लिए हमें ईश्वर के अस्त्र शस्त्र का धारण करना है। आदम और हेवा यदि शैतान की इस बहकावे में आकर के गिर गया, उसकी धूर्तता में गिर गया, इसके पीछे का कारण है वह उस अस्त्र शस्त्र का धारण नहीं किया। ईश्वर की कृपा का वस्त्र जरूर था, लेकिन फिर भी वो शैतान के वश में पड़ गया, पाप किया और ईश्वर से इस प्रकार वो अलग होना पड़ा। इस संसार को इस शैतान से बचाना जरूरी है।
परीक्षाएं हमारे जीवन में बारंबार आएगा, उन परीक्षाओं से जीत करके आगे बढ़ने के लिए हमें ईश्वर के अस्त्र शस्त्र की जरूरत है। शैतान अनेकों रूप में आएगा। बाइबल कहते हैं वो स्वर्गदूत के भी रूप में आ सकता है। कौन से रूप में किस प्रकार आपको बहकाने के लिए आता है हमें नहीं मालूम है। बाइबल में इसलिए हमें सतर्क करते हैं। कई स्वभाव शैतान का हमें बता कर देता है। हम लोग प्रकाशना ग्रंथ उसके अध्याय बारह को पढ़ेंगे, रेवलेशन चैप्टर ट्वेल्व, वहां पर वाक्य नौ में लिखा हुआ है, ये उस पुराना सांप है जो आदम और हेवा को बहकाने वाला। इसका नाम इबलीस या शैतान कहलाता है। और उसका एक स्वभाव यहां लिखा है, वह सारे संसार को भटकाता है, भटकाने वाला है, सत्य से भटकाने वाला, पवित्रता से भटकाने वाला, वो भटकाऊ कार्य करने वाला शैतान से प्रेरित होकर करता है, शैतान करता है। इसलिए हमें सतर्क करना है, रहना है। हमें ईश्वर का अस्त्र शस्त्र की जरूरत है। और संत यूहन्ना कई नामों में इसको बुलाते हैं, कई नाम डाला हुआ है। ये मनुष्य को प्रलोभन देने वाला है, पाप की ओर वो आकर्षित कराने वाला है। और यूहन्ना ने प्रकाशना ग्रंथ के अंदर अगला नाम उसको जो डाला हुआ है, प्रकाशना ग्रंथ अध्याय बारह वाक्य दस में हम लोग पढ़ते हैं। वाक्य दस, अब हमारे ईश्वर के विजय सामर्थ्य तथा राजस्व और उस, आ, उसके मसीह का अधिकार प्रकट हुआ है। कब प्रकट हुआ है? क्योंकि हमारे भाई का वह अभियोक्ता, शैतान का नाम हमारे भाइयों का अभियोक्ता, दूसरों के चुगली करने वाले, दूसरों के ऊपर हमेशा दोषारोपण करने वाले, ऐसा जो स्वभाव का लोग है वो है शैतान का स्वभाव। जब उनको स्वर्ग से नीचा गिराया गया तब ईश्वर की महिमा हुई। इसलिए वहां पर उसका नाम डाला हुआ है अपने भाइयों का अभियोक्ता, दूसरों पर दोषारोपण करना। जब आदम और हेवा ने अपने को शैतान के अधीन उसकी गुलामी स्वीकार किया, उसका बॉस शैतान को स्वीकार किया, उसका कहना मान करके कार्य किया, तब हम देखते हैं आदम हेवा की ओर, हेवा शैतान की ओर अभियोग लगाना शुरू किया।
आदम ने मेरे हड्डियों की हड्डी, मांस का मांस बोल करके उसे स्वीकार किया था। अपना है, मेरा है, मेरा शरीर का, मेरा जीवन का अंग है बोल करके स्वीकार करने वाले अपने पत्नी को अभी वो अभियोग लगाने लगे। यदि हमारे घर में हम एक दूसरे के ऊपर अभियोग लगाता है, इसके पीछे का कारण है हमारे, हम अपने को शैतान का गुलाम बनाया। अपना बॉस शैतान उस अभियोक्ता के, अ, को स्वीकार किया। और, आ, ईसा मसीह इस शैतान के विषय में क्या कहते हैं? आ, यूहन्ना का सुसमाचार उसके अध्याय 8 वाक्य 44 के अंदर, जॉन चैप्टर 8:44, ईसा मसीह क्या कहते हैं वहाँ पर? तुम अपने पिता शैतान की संतान हो। अनेकों लोग शैतान को अपना पिता मान लिया है क्योंकि उनकी इच्छा के अनुसार कार्य करते हैं और अपने पिता की इच्छा पूरी करना चाहते हो। वह तो प्रारंभ से ही हत्यारा है। अगला नाम डाला है हत्या। पाप करते वक्त हमारी आत्मा की हत्या तुरंत होता है। पाप हत्यारा है। हम लोग प्रवक्ता ग्रंथ सिराक चैप्टर 21 अध्याय 21 वाक्य 2 और 3 में पढ़ता है, सांप के सामने की तरह पाप से दूर भागो, यदि पास आओगे तो वह तुम्हें काटेगा। उसका दांत सिंह की दांत के समान है, वो तुम्हारी आत्मा का विनाश करेगा, नष्ट करेगा। हमारी आत्मा का विनाश करने वाले सिंह की तरह खत्म करने वाला वो पाप शैतान लेके आता है। इसलिए शैतान से, पाप से हमें दूर भागने का बात वहाँ पर कहा है। यहाँ पर इसलिए संत यूहन्ना ने उसका नाम शैतान, शैतान का नाम हत्यारा। ईसा मसीह ने कहा वो पुराना हत्यारा है, पहले से हत्यारा है। इसके बाद दूसरा नाम उसके लिए दिया हुआ है, उसने कभी सच का साथ, सत्य का साथ नहीं दिया, क्योंकि उसमें कोई सत्य नहीं है। ईश्वर सत्य है, शैतान में कोई सत्य नहीं है। जब वह झूठ बोलता है तो वह अपने स्वभाव के अनुसार बोलता है, क्योंकि वह झूठा है, झूठ का पिता है। यदि हम लोग बारंबार झूठ बोलते हैं, बढ़ा चढ़ा करके बातें करते हैं, दूसरों को दोषारोपण करता है, ये सब शैतान का स्वभाव। हम शैतान को अपना पिता, अपना मालिक, अपना भगवान मानने के कारण होता है। तो आज हम लोगों को मनन चिंतन करना है इस शैतान से लड़ने के लिए।
आगे आने वाला छह क्लास मैं आप लोगों को शैतान को भगाने का एक्सोर्सिज्म के विषय में सिखाने वाला हूं। आप लोग स्वयं शैतान को भगा सकता है। शैतान आपके पास भी नहीं आ सकता। शैतान आपको देख करके कांपना शुरू करेगा यदि ईश्वर के ये अस्त्र शस्त्र का धारण करेंगे तो। बाइबल के अंदर यूहन्ना, इसके बाद यूहन्ना का सुसमाचार अध्याय तेरह वाक्य दो के अंदर एक और स्वभाव उसका बता करके दे रहा है। वहां पर लिखा है, शैतान ब्यारी के समय तक सीमोन इस्करियोती के पुत्र यूदस के मन में ईसा पक, ईसा को पकड़वाने का विचार उत्पन्न कर चुका था। गलत विचार मन में देना, गलत काम करने का प्रेरणा देना, ये प्रेरणा देने वाला है, ये प्रलोभन देने वाला है। ये हमें प्रेरणा दे सकता है, प्रलोभन कर सकता है। ये शैतान का कार्य है। यदि हम उसके लिए अपने को समर्पित करेगा, जिस प्रकार यूदस ने शैतान के उस प्रेरणा को स्वीकार किया, ईसा मसीह को पकड़ाने का निर्णय किया, तो ये प्रेरणा देगा, प्रलोभन देगा। ये प्रलोभन लेकर के ईसा मसीह के पास भी पहुंचा था। यदि हम लोग मत्ती सुसमाचार उसके अध्याय चार को पढ़ेंगे, वाक्य एक से, वहां पर हम लोग देखते हैं जब बपतिस्मा स्वीकार किया ईसा मसीह में पवित्र आत्मा आया। पवित्र आत्मा उन्हें मरुभूमि लेके जाता है, जहां शैतान की प्रेरणा उनको मिले, शैतान उनकी परीक्षा करे। ये परीक्षा देने वाला व्यक्ति भी वहां पर वाक्य तीन में हम लोग पढ़ते हैं, परीक्षक ने ईसा मसीह के पास आकर के कहना शुरू किया। जब ईसा मसीह को भूख लगा तो बोलता है पत्थर को रोटी बना करके खा लो। बहुत अच्छा, आ, भूखे को खाना खिलाने के एक अच्छा सिंपल तरीके बता करके दिया। यदि तुम ईश्वर का पुत्र है, तुम पत्थर को तो रोटी बना सकते, बनाओ ना, खाओ। क्या अच्छा प्रेरणा है। भूख के समय पर रोटी चुराने का और रोटी बनाने का, तंत्र मंत्र कराने का इसका प्रेरणा देगा। पैसा का प्रेरणा, नारी का प्रेरणा, नशे का प्रेरणा, गलत दोस्तियों का प्रेरणा, ये प्रेरणा सब देने वाला व्यक्ति है शैतान। हमें इससे लड़ना है।
चालीस दिन और चालीस रात ईसा मसीह शैतान से लड़ करके हमें दिखाया किस प्रकार उपवास और प्रार्थना के द्वारा तुम्हें शैतान से लड़ना है, किस प्रकार तुम्हें अस्त्र शस्त्र धारण करना है। इस प्रकार हम लोग लूकस के सुसमाचार उसके अध्याय चार में ये जो ईसा मसीह के ऊपर जो प्रेरणा हुआ, उन प्रेरणाओं पर ईसा मसीह आ, आ, उपवास प्रार्थना के द्वारा विजय प्राप्त किया। तब वाक्य चौदह में हम लोग पढ़ते हैं, ईसा मसीह आत्मा से, आत्मा के सामर्थ्य से संपन्न होकर वो गलीलिया लौटे करके। आत्मा का, पवित्र आत्मा का सामर्थ्य और शक्ति ईसा मसीह में कैसे आए? जब प्रलोभन आया, परीक्षा लेने वाला आया, उसको गिराने वाला आया, शैतान आया, उसे कई प्रेरणाएँ दी, कई ऐसे संसार की वस्तुएँ दिखाया और शैतान की पूजा करना, पैसा का लालच करना, नशा, स्त्री, ये सब उनके सामने आया होगा। संसार के सब वस्तुओं को दिखाया, वहाँ का मौज मस्तियाँ दिखाया, उसकी ओर प्रेरणा, ये अच्छे अच्छे दोस्ती बना करके अकेला है, ये सब कोशिश किया। उस प्रेरणा में ना पड़ करके शैतान के इच्छाओं को पूरा ना करने के कारण ईसा मसीह धीरे धीरे पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से बढ़ता गया। हमें भी अस्त्र शस्त्र धारण कर यही करना है। पवित्र आत्मा का सामर्थ्य इस प्रकार हमारे अंदर आएगा, शैतान पर हम विजय प्राप्त कर सकता है। शैतान के हर परीक्षा में हम विजय प्राप्त कर सकता है। भाई, पवित्र बाइबल से हमें एक बात क्लियर कट सीखने की जरूरत है। शैतान कभी भी आपका हाथ पकड़ करके कोई कार्य कर नहीं सकता, नहीं करवाएगा। शैतान केवल आपको प्रेरणा देगा, आपको प्रेरणा दे सकता है। शैतान आपका हाथ पकड़ करके कुछ नहीं कराएगा। शैतान आपको दारू नहीं पिलाएगा। शैतान आपसे व्यभिचार नहीं करवाएगा। शैतान उसके लिए अवसर बना करके देगा। यदि आप अस्त्र शस्त्र धारण किया हुआ है, इस शैतान की प्रेरणा पर विजय प्राप्त कर सकता है। तो अगले क्लास से, कल से हम लोग इस शैतान पर विजय प्राप्त करने का, शैतान के बंधनों से आपको मुक्ति का तरीका सीखने जा रहे हैं। आइए हम अपनी आँखों को बंद करें और निर्णय करें, ये शैतान की प्रलोभना से जीतने के लिए, मुझे और मेरे परिवार को शैतान से मुक्त मुक्ति देने के लिए मैं ईश्वर के अस्त्र शस्त्र को धारण करूँगा।
कल से सुनने वाले उस क्लास में एक एक अस्त्र शस्त्र के विषय में हम लोग मनन चिंतन करेंगे। शैतान को भगाने का तरीका हम सीखेंगे, एक्सोर्सिज्म हम सीखेंगे। निर्णय कीजिए, हम ईश्वर को, प्रभु को, यीशु को अपना नाथ, अपना गुरु स्वीकार करेंगे। शैतान को अपने पैरों तले रोंद डालेंगे, क्योंकि ईश्वर ने क्रूस के द्वारा उस शैतान पर विजय प्राप्त किया और हमारे पैरों तले उस शैतान को दिया। अभी उस शैतान को मेरा मालिक बनने में नहीं दूंगा। उसका इच्छा के ऊपर चलकर, उसके इशारे पर चलकर, बल्कि मेरे इशारे पर मैं उसको अपने पैरों तले रोंद डालूंगा। निर्णय कीजिए, शैतान पर विजय प्राप्त करना है। हमारे परिवार को हमें शैतान से मुक्ति देना है, घर को मुक्त करना है। शैतान के वश में पड़कर नहीं, बल्कि शैतान को पैरों तले कुचलते हुए। निर्णय कीजिए। मलाकी के ग्रंथ अध्याय तीन वाक्य इक्कीस, विश्वमंडल का प्रभु ये कहता है, जिस दिन मैंने निश्चित किया उस दिन तुम राख जैसे दुष्कर्मियों को पैरों के नीचे रौंदोगे। स्वीकार कीजिए इस वचन को। प्रभु ने आज निश्चित किया है, इस चालीसा काल में शैतान पर विजय प्राप्त करने का समय है, शैतान से मुक्ति प्राप्त करने का, और शैतान उस विरोधी को अपने पैरों के नीचे कुचलने का, रौंदने का समय है। हाँ जी, मैं शैतान को मेरे पैरों तले और रौंद डालूंगा। निर्णय कीजिए। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। ईश्वर की कृपा अनुग्रह आपको मिलता रहे।